ओम शांति। आज 28 दिसंबर 2022 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज की मधुर मुरली में बाबा ने इस ईश्वरीय पढ़ाई का महत्व समझाया। ये ईश्वरीय पढ़ाई बहुत ऊंची पढ़ाई है। स्वयं भगवान तुम्हें पढ़ाते हैं। इस पढ़ाई के प्रारब्ध आप 21 जन्म भोगते हो तो कितना अटेंशन देना चाहिए इस पढ़ाई पर। इस पढ़ाई के द्वारा आप नरकवासी से स्वर्गवासी बन जाते हो, लेकिन बच्चे ये बातें भूल जाते हैं तो खुशी गायब हो जाती है। एक है योग बल, दूसरा है ज्ञान बल। इस योग बल से विकर्म विनाश होते हैं। ज्ञान बल से आप ऊंची प्राप्ति करते हो, ऊंच पद पाते हो। इस पढ़ाई से आप क्या बनते हो, उस पढ़ाई से क्या बनते हो। ये पारलौकिक पढ़ाई है, परलोक के लिए है, वो लौकिक पढ़ाई है। दोनों पढ़ाई में बाबा ने अंतर समझाया और अटेंशन खिंचवाया कि आप बच्चों को बहुत बहुत मीठा बनना है, जरा भी मुख से कड़वे बोल नहीं बोलने हैं। बाबा बच्चों को मैनर्स भी सिखाते हैं कि इस पढ़ाई में मैनर्स बहुत अच्छे चाहिए, शंख ध्वनि करनी है। आप ही स्वदर्शन चक्रधारी हो। जो सेंसिबल बच्चे हैं बहुतों को आप समान बनाने की सेवा करते रहेंगे। जो बहुतों को आप समान बनाएंगे उन्हें बाबा से प्राइस मिलेगी। साथ साथ बाबा ने कहा कि आप बच्चों को ये अलंकार अच्छी रीति धारण करने हैं। हर एक आत्मा को बाबा का संदेश देना है, शंख ध्वनि करनी है। ये शंख, चक्र, गदा और पद्म आपके अलंकार हैं। दिव्य दृष्टि की चाबी बाबा किसी को नहीं देते हैं। बाबा बच्चों को स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। बाबा कहते हैं चाबी मैं अपने पास रखता हूँ। इस दिव्य दृष्टि की चाबी से स्वर्ग की सीट आपकी बहुत बड़ी है, क्योंकि आप सतयुग में जाते हो, ऊंच पद पाते हो, तो उसका आधार ये पढ़ाई है। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल। बाबा कहते मीठे बच्चे, बेहद के बाप से तुम बहुत ऊंची पढ़ाई पढ़ रहे हो। बेहद के बाप से तुम बहुत ऊंची पढ़ाई पढ़ रहे हो। बुद्धि में है पतित पावन गॉड फादर के हम स्टूडेंट हैं।
नई दुनिया के लिए पढ़ रहे हैं। क्वेश्चन है, रूहानी गवर्नमेंट से इजाफा किन बच्चों को मिलता है? रूहानी गवर्नमेंट से इजाफा किन बच्चों को मिलता है जो बहुतों को आप समान बनाने की मेहनत करते हैं, सर्विस का सबूत निकालते हैं, उन्हें रूहानी गवर्नमेंट बहुत बड़ा इजाफा देती है। वो भविष्य इक्कीस जन्मों के लिए ऊंच पद के अधिकारी बनते हैं। ओम शांति। बाबा कहते बच्चों को मेरे द्वारा तुम मीठे मीठे बच्चे पढ़ाई पढ़ रहे हो। ये पढ़ाई है नई दुनिया के लिए, और कोई ऐसा कह ना सके कि हम नई दुनिया के लिए पढ़ रहे हैं। जितना अच्छी रीति पढ़ेंगे उतनी प्रारब्ध इक्कीस जन्मों के लिए तुम्हारी जमा हो जाएगी। बेहद बाप से बेहद की पढ़ाई पढ़ रहे हो। ये बेहद की पढ़ाई बहुत ऊंची है, बाकी तो पाई पैसे की पढ़ाई है। तो उस बेहद की पढ़ाई में जितना तुम पुरुषार्थ करेंगे उतना ऊंच पद पाएंगे। तुम्हारी बुद्धि में सदा ये बातें रहनी चाहिए कि हम पतित पावन गॉड फादर के स्टूडेंट हैं और नई दुनिया के लिए पढ़ रहे हैं। तो तुम्हें कितना अच्छा पुरुषार्थ करना चाहिए कि हम पढ़कर पहले बाबुल के पास जाएंगे, फिर अपनी अपनी पढ़ाई अनुसार जाकर नई दुनिया में पद पाएंगे। वो है लौकिक पढ़ाई और ये है पारलौकिक पढ़ाई, अर्थात परलोक के लिए पढ़ाई। ये तो पुराना पतित लोक है। जानते हो हम नरकवासी से स्वर्गवासी बन रहे हैं। ये घड़ी घड़ी याद रहना चाहिए, तब तुम्हारे दिमाग में खुशी चढ़ेगी। हम नरक से स्वर्ग में जा रहे हैं, ये याद रहे तो खुशी रहेगी। शादी आदि में जाने से बहुत बच्चे भूल जाते हैं। पढ़ाई कभी भूलनी नहीं चाहिए और एक खुशी रहनी चाहिए। हम भविष्य इक्कीस जन्मों के लिए स्वर्ग के मालिक बनते हैं। जो अच्छी तरह बहुतों को आप समान बनाते हैं वो फिर ऊंच पद पाएंगे। ये राज और किसी की बुद्धि में बैठ ना सके। सर्विस करने का भी अकल होता है, डिपार्टमेंट अलग-अलग होती है। स्लाइड बनाने वालों को भी बाबा कहते स्लाइड एक ही साइज में हो जो कोई भी प्रोजेक्टर में चल सके। चल पहले पहले स्लाइड हो परम पिता परमात्मा से आपका क्या संबंध है। पहला स्लाइड हो परम पिता परमात्मा से आपका क्या संबंध है, तो समझ जाएंगे परम पिता परमात्मा हमारा बाप है, उनसे वर्षा क्या मिलता है। फिर दिखाना है त्रिमूर्ति ब्रह्मा द्वारा हमें सूर्यवंशी पद मिलता है। तुम भी पुरुषार्थ कर रहे हो नई दुनिया के लिए। अब तुम हो संगम पर पावन दुनिया बनाते हो। तुम्हारी बुद्धि में अब स्मृति आ गई, बरोबर हम पाँच चार वर्ष पहले देवी देवता थे, फिर राज्य गवाया।
बाकी राजाई आदि लेते हैं, वो सब हद की बातें हैं। तुम्हारी है बेहद की लड़ाई। श्रीमत पर तुम पांच विकारों रूपी रावण के साथ लड़ते हो। जानते हो ड्रामा में हार जीत का पार्ट है। हर पाँच चार वर्ष के बाद ड्रामा का चक्र फिरता है। तो अब तुम बच्चों को श्रीमत पर चलना है, जिसको जो डायरेक्शन मिले। बच्चे कहते हम समझते हैं परंतु हम किसी को समझा नहीं सकते। ये तो ऐसे हुआ जैसे समझा नहीं है। जितना खुद समझा हुआ है उतना ही पद पाएंगे। बुद्धि में स्वदर्शन चक्र फिरता रहे। स्वदर्शन चक्रधारी तुम बनते हो। दूसरे को अगर आप समान नहीं बनाया तो सर्विसेबल नहीं ठहरे, आप समान नहीं बनाया तो सर्विसेबल नहीं ठहरे। इसलिए पूरा पुरुषार्थ करना है, औरों को भी सिखाना है। ब्राह्मणों को हर एक के ऊपर मेहनत करनी है। टीचर्स बहुत मेहनत करती हैं तभी इजाफा मिलता है। तुमको बहुत बड़ी गवर्नमेंट से इजाफा मिलता। सर्विस का बहुत सबूत निकालना है, गफलत नहीं करनी है। सर्विस का सबूत देना है, गफलत नहीं करनी। यहाँ एक क्लास से एक क्लास से हर प्रकार की पढ़ाई होती है। जानते हो हम भविष्य में जाकर देवी देवता बनेंगे। विनाश भी जरूर होना है। जैसे कल्प पहले स्वर्ग में मकान आदि बनाए थे वही फिर से बनाएंगे। ड्रामा मदद करते हैं। वहाँ तो बड़े-बड़े महल, बड़े-बड़े तख्त बनाते हैं। यहाँ थोड़ा ही इतने बड़े महल सोने चांदी के हैं। वहाँ तो हीरे जवाहरात पत्थरों के मिसल होंगे। भक्ति में ही इतने हीरे जवाहरात होते हैं तो सतयुग आदि में क्या नहीं होगा। भले करके साहूकार लोग यहाँ राधे कृष्ण अथवा लक्ष्मी नारायण आदि को सजाते हैं, सोने के जेवर आदि पहनाते। बाबा को याद है एक सेठ था, उसने बोला लक्ष्मी नारायण का मंदिर बनाता हूँ, उसके लिए नए जेवर बनाने हैं। उस समय बहुत सस्ताई थी, तो सतयुग में क्या होगा। भक्ति मार्ग में बहुत माल थे जो सब लूट कर ले गए। अब तुम बच्चों को सारा मालूम पड़ गया, ये पढ़ाई बहुत ऊंची है। छोटे-छोटे बच्चों को भी सिखाना चाहिए। राजविद्या के साथ ये भी विद्या देते रहो। छोटे-छोटे बच्चों को राजविद्या के साथ ये भी देते रहो। शिव बाबा की याद दिलाते रहो, चित्रों पे समझाओ, बच्चों का भी कल्याण करो। शिव बाबा स्वर्ग का रचयिता है। तुम शिव बाबा को याद करेंगे तो स्वर्ग के मालिक बनेंगे। अविनाशी ज्ञान का विनाश तो होता नहीं, थोड़ा भी सुनाने से राजधानी में आ जाएंगे। सतयुग में लक्ष्मी नारायण का राज्य था, फिर कहाँ गया? हम तुम्हें समझाते हैं, गोया तुम्हें उस स्वर्ग के मालिक बना देंगे। सिखाने से सीख जाएंगे, मेहनत करनी है।
फालतू बातों में टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। गफलत करने से बहुत पछताएंगे। बाप धन कमाकर बच्चों को देकर जाते हैं। अभी तो सबका विनाश होना है। अभी भी कितने लड़ाई झगड़े मौत आदि होते, ये कुछ नहीं है। अभी करोड़ों के अंदाज में विनाश होगा। सब जल मर के ख़त्म हो जाएंगे। कब्रिस्तान बनना है तब फिर परिस्तान बनेगा। कब्रिस्तान तो बड़ा है, परिस्तान तो छोटा होगा। मुसलमान भी कहते हैं सब कब्र दाखिल हैं, खुदा आकर सबको जगाते हैं, वापस ले जाते हैं। इस समय सब आत्माएं कोई ना कोई रूप में हैं। कब्र में शरीर पड़ा है, बाकी आत्मा जाकर दूसरा शरीर लेती है। इस समय माया ने सबको कब्र दाखिल कर दिया है। सब मरे पड़े हैं, खत्म होने वाले हैं। इसलिए किसी से भी दिल नहीं लगानी है। सब मरे पड़े हैं, किसी से भी दिल नहीं लगानी। दिल लगानी है एक के साथ। आखिरी में तुम्हारा सबसे मत मिट जाएगा। एक बाप को याद करना है बस। तुम समझते हो हम ये पढ़ाई भविष्य इक्कीस जन्मों के लिए पतित पावन बाप के द्वारा पढ़ रहे हैं। परमपिता परमात्मा मनुष्य सृष्टि का बीज रूप है, चैतन्य है, आत्मा भी चैतन्य है। जब तक आत्मा शरीर में ना आए तो शरीर जड़ है, आत्मा ही चैतन्य है। अभी आत्मा को ज्ञान मिला, हर एक आत्मा में अपना अपना पार्ट भरा हुआ है, हर एक की एक्ट अपनी अपनी है। वंडरफुल ड्रामा है, इसे कुदरत कहते हैं। देखेंगे कुछ पल के लिए, सब ज्योति बिंदु आत्माएं हैं, छोटे छोटे स्टार, सब में अपना अपना पार्ट है। चौरासी जन्मों का अविनाशी पार्ट अनुभव करेंगे। बाबा ने कही कुदरत है, इतनी छोटी सी बिंदी आत्मा में कितना पार्ट है। ये रूहानी बातें जो सुप्रीम रूह तुम्हें समझाते हैं, सैर कराते हैं, ये भी ड्रामा बना हुआ है। जो ड्रामा में नूंद है उसका साक्षात्कार कराते रहते हैं। भले खेल पहले से अनादि बना हुआ है, परंतु मनुष्य नहीं जानते कि ये अनादि है। तुम तो सब कुछ जानते हो, जो कुछ होता है एक सेकंड के बाद वो पास्ट हो जाएगा। जो पास्ट हो जाता है तुम समझते हो ड्रामा में था। बाबा ने समझाया सतयुग से लेकर क्या-क्या पार्ट हुआ, ये बातें दुनिया नहीं जानती। बाबा कहते मेरी बुद्धि में जो नॉलेज है वो मैं तुम्हें दे रहा हूँ, तुमको भी आसमान बनाता हूँ। ये तो जानते हो सारी दुनिया भ्रष्टाचारी है। अब पहले पहले पावन बनना और बनाना है, तुम्हारे सिवाय कोई पवित्र बना ना सके। अब बाबा की श्रीमत पर दैवी गुण धारण करने हैं।
बहुत मीठा बोलना है, कोई भी कड़वा बोलना निकले, सब पे रहम करना है। तुम सबको सिखा सकते हो। भगवान वाच मन मना भव। उनको ये पता नहीं कि भगवान कौन है, उसने कब गीता सुनाई। तुम सब समझते हो भगवान वाच और शरीरी बनो, देह के सब धर्म, मैं मुसलमान हूँ, मैं पारसी हूँ, सब छोड़ दो। ये कौन कहते हैं? आत्माएं सब आपस में भाई भाई हैं, एक बाप के बच्चे हैं। आत्माएं अपने भाइयों को समझाती हैं। बाप कहते माँ एकम याद करो तो तुम मुक्ति धाम में चले जाएंगे। माँ एकम याद करो तो मुक्ति धाम में जाएंगे। सब निर्वाण धाम जाने वाले हैं। दो अक्षर भी याद करके समझाना चाहिए। भगवान सबका एक है, श्री कृष्ण तो हो ना सके। अब बाबा कहते देह के सब धर्म त्याग, माँ एकम याद करो। आत्मा प्रकृति का आधार लेकर यहाँ पार्ट बचाती है। क्राइस्ट के लिए कहते हैं अब ये बैगर है, सभी की पुरानी जुत्ती है। क्राइस्ट ने भी जरूर पुनर्जन्म लिया होगा, अभी तो लास्ट जन्म में है। इन मैसेंजर्स को भी बाबा आकर जगाते हैं। जो भी मैसेंजर्स हैं, पैगंबर हैं, उनको बाबा आके जगाते। पतितों को पावन बनाने वाला एक बाप है। पुनर्जन्म लेते लेते नीचे आना ही है। अब कलयुग का अंत है, आगे चलकर ये भी मानेंगे, आवाज़ निकलेगा बाबा आया हुआ है। माँ भारी लड़ाई में भगवान का नाम है, परंतु नाम बदली कर दिया। विनाश और स्थापना ये तो भगवान का ही काम है। बाबा आकर स्वर्ग का द्वार खोलते हैं। तुम बुलाते हो बाबा आओ, आकर बैकुंठ का द्वार खोलो। तुम्हारे द्वारा बाबा आकर खोलते हैं। तुम्हारा नाम है शक्ति सेना, शिव शक्ति सेना। तुमको पांडव क्यों कहते हैं? क्योंकि तुम रूहानी पंडे हो, स्वर्ग का रास्ता बताते हो। बाप बैठ सब शास्त्रों का सार बताते हैं। इन बातों को समझेंगे वही जिन्होंने कल्प पहले समझा। हम आत्माएं पंडे हैं, सबको शांति धाम जाना है, फिर सुख धाम में आना है। दुख धाम का विनाश होना है, उसके लिए महाभारत लड़ाई है। तुम्हारी बुद्धि में सारी डिटेल है। मन मना भव, मध्याजी भव, इसमें सारा ज्ञान आ जाता। जैसे बाबा नॉलेजफुल है, तुम बच्चे भी बनते हो। जैसे बाबा नॉलेजफुल, ऐसे तुम बच्चे भी बनते हो। सिर्फ दिव्य दृष्टि की चाबी मैं अपने पास रखता हूँ, इसके बदले फिर तुम्हें विश्व का मालिक बनाता हूँ। मैं नहीं बनता, ये फर्क रहता है। दिव्य दृष्टि का पार्ट भी तुम्हारे काम में आता है। भावना के भूगरे भी दे देते हैं। बाबा ने समझाया जगदम्बा का कितना मेला लगता है, लक्ष्मी का इतना मेला नहीं लगता।
कितना फर्क है। लक्ष्मी जगदम्बा, जगदम्बा ही लक्ष्मी बनती है, लेकिन मेले जगदम्बा के अधिक लगते हैं। लक्ष्मी के चित्र को तिजोरी में रखते हैं कि धन मिलेगा। भक्ति मार्ग में मिलते हैं भूगरे, ज्ञान में मिलते हैं हीरे। लक्ष्मी से सिर्फ धन मांगते हैं, उनको ऐसा नहीं कहेंगे बच्चा दो, तंदुरुस्ती दो। जगदम्बा के पास सब आशाएं लेके जाते हैं। अब तुम समझते हो हम पूज्य थे और अब पुजारी बने, फिर पूज्य बनते हैं। ज्ञान से रोशनी मिल गई तुम बच्चों को, तुम कितने निराले बन गए। ज्ञान अंजन सतगुरु दिया, अज्ञान अंधेर विनाश। ज्ञान योग से आप कितने निराले बन गए। ज्ञान अंजन सतगुरु दिया, अज्ञान अंधेर विनाश। तुम ड्रामा के आदि मध्य अंत को जान गए हो, बुद्धि में आ गया तो तुम्हें इस पढ़ाई का बहुत कदर होना चाहिए। चेक करेंगे हमें पढ़ाई का कदर है, रिस्पेक्ट है। वो पढ़ाई तुम जन्म जन्मांतर पढ़ते आए, मिलता क्या है? भूगरे चने। ये पढ़ाई एक जन्म पढ़ने से तुम्हें हीरे जवाहरात मिलते हैं। पुरुषार्थ करना तुम बच्चों का काम है, नहीं पढ़ते तो इसमें टीचर क्या करेंगे? कृपा की तो यहाँ बात ही नहीं। संगम पर देवताओं की सारी राजधानी स्थापन हो रही है। योग बल से तुम अपने विकर्मों का विनाश करते हो। ज्ञान बल अर्थात नॉलेज से तुम कितने ऊंच बन जाते हो। ज्ञान सागर, ज्ञान नदियों द्वारा स्नान करने से सदगति होती है। ज्ञान सागर, ज्ञान नदियों द्वारा स्नान करने से सदगति होती है। बच्चों को समझाने की युक्तियां मिलती हैं। ड्रामा प्लान अनुसार जो कल्प पहले समझाया वही समझाते हैं। बच्चे भी नंबरवार आते रहते। ब्राह्मण कुल की वृद्धि होनी है। तुम बच्चों को महादानी बनना है। कोई भी आए उन्हें कुछ ना कुछ समझाते रहो। शंख ध्वनि करनी है। ज्ञान की बातें जो सुनी है औरों को सुनानी है। यहाँ जितनी तुम धारणा कर सकते हो उतनी घर में नहीं होती। शास्त्रों में मधुबन का गायन है, वहाँ मुरली बजती है। मधुबन में मुरली बाजे, मधुबन की मुरली का गायन है। यहाँ जितनी अच्छी धारणा हो सकती है वो अपने अपने स्थान पर नहीं, क्योंकि यहाँ एकाग्र होकर सुनते हैं, निश्चिंत होकर बाबा के महावाक्य सुनते हैं तो धारणा भी अच्छी होती है। शास्त्रों में ही मधुबन का गायन है, वहाँ मुरली बजती है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया।
धारणा के लिए सार पहली पॉइंट है, पढ़ाई का बहुत कदर रखना है। बाबा से कृपा आदि नहीं मांगनी, ज्ञान और योग बल जमा करना है, रहमदिल बनना है, मुख से कभी कड़वे बोल नहीं बोलने हैं, सदा मीठा बोलना है, आप समान बनाने की सेवा जरूर करनी है, सदा मीठा बोलना है, आप समान बनाने की सेवा जरूर करनी है। वरदान है विकारों रूपी सांपों को गले की माला बना देने वाले सच्चे तपस्वी भव। विकारों रूपी सांपों को गले की माला बना देने वाले सच्चे तपस्वी भव। ये पांच विकार लोगों के लिए जहरीले सांप हैं। आप योगी तपस्वी आत्माओं के लिए ये सांप गले की माला बन जाते हैं। इसलिए आप ब्राह्मणों के और ब्रह्मा बाप के अशरीरी तपस्वी शंकर स्वरूप के यादगार में सांपों की माला गले में दिखाते हैं। आप सबके लिए खुशी में नाचने की स्टेज बन जाते हैं। ये अधीनता की निशानी दिखाई है। स्थिति ही स्टेज है। तो जब विकारों पर इतनी विजय हो तब कहेंगे सच्चे तपस्वी। जब विकारों पर जीत हो तब मन ऐसे खुशी में नाचता है, उन्हें कहेंगे सच्चे तपस्वी। पांचों विकार लोगों के लिए जहरीले सांप हैं। आप योगी तपस्वी आत्माओं के लिए ये सांप गले की माला बन जाते हैं। इसलिए आप ब्राह्मणों के और ब्रह्मा बाप के अशरीरी तपस्वी शंकर स्वरूप के यादगार में सांपों की माला गले में दिखाते हैं। आप सबके लिए खुशी में नाचने की स्टेज बन जाते हैं। ये अधीनता की निशानी दिखाई, स्थिति ही स्टेज है। तो जब विकारों पर इतनी विजय हो तब कहेंगे सच्चे तपस्वी। स्लोगन है पुराने संसार व संस्कारों से मरना ही जीते जी मरना है। पुराने संसार व संस्कारों से मरना ही जीते जी मरना है। आज हम अभ्यास करेंगे, मैं तपस्वी आत्मा हूँ। तपस्वी आसन पर विराजमान होते हैं और शरीरी बनना ही सच्चा तप है। जैसे शंकर जी को तपस्या करते दिखाया है, मैं आत्मा इस देह में तप कर रही हूँ। मैं भ्रिकुटी में विराजमान होकर इस देह रूपी रथ को साक्षी होकर देख रही हूँ।
ये पांचों विकार मेरे समक्ष हाथ जोड़कर खड़े हैं, विदाई ले रहे हैं। मुझसे निकलता शक्तियों का प्रकाश इन विकारों को भस्म कर रहा है। ईश्वरीय याद में वो ताकत है जिससे विकार भस्म हो जाते हैं। मैं तपस्वी आत्मा सर्वशक्तिवान बाबा से शक्तियां प्राप्त कर रही हूं। इन शक्तियों के बल से मेरी शक्ति बढ़ती जा रही है। मैं तपस्वी आत्मा हूं। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। ओम शांति शांति शांति।